Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक छोटे से स्टॉक की, जो कि माइक्रो कैप स्टॉक में इसको कहूंगा। बहुत ही छोटा, दो सौ ढाई सौ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत छोटा होता है, लेकिन ऐसे स्टॉक में ये स्टॉक बहुत कम लोग ऐसे स्टॉक्स को देखते हैं, समझते हैं। और क्योंकि जब इन स्टॉक्स में तेजी आती है ना, तो बहुत ही खतरनाक, जबरदस्त, मतलब माला माल कर देते हैं, कई गुना रिटर्न देते हैं, मल्टी बैगर। लेकिन इन स्टॉक्स को पहचानना, जब ये बिल्कुल बॉटम पे पड़े होते हैं, किस तरीके से उनमें रिवर्सल आ रहा है और किस तरीके से पुल बैक आ रहा है, किस तरीके से ब्रेकआउट आ रहा है, इन चीज़ों को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ के साथ the most important part in these, मैं कहूँगा एवरी स्टॉक और every investment, every trade in stock market, you need to manage the risk before investing. अब आप कहोगे ये कैसी बात होगी? देखिए, इन्वेस्टिंग से पहले, ट्रेडिंग से पहले you should know कि आपका, आप उस स्टॉक में कितना रिस्क ले रहे हो। If the risk is as per your affordable limits, समझ रहे हो इस बात को, इस वर्ड को ढंग ढंग से सुनिए, अफोर्डेबल। अगर रिस्क आपके अफोर्डेबल एरिया, अफोर्डेबल लिमिट्स में है, then only you can go with the stock और go with the trade. Otherwise either reduce the position और अवॉइड the trade. Simple सी बात है ना, रिड्यूस करो पोजीशन को ताकि वो आपके अफोर्डेबिलिटी ब्रैकेट में आए, otherwise avoid it. Simple सा स्ट्रक्चर, कोई कोई मैं कहूंगा यहाँ पे कंफ्यूजन वाली बात नहीं। तो सीधे आपको स्टॉक की तरफ लेके चलूंगा। माइक्रो कैप सेगमेंट का ये स्टॉक आपको पता है, हिडन स्टॉक आपके लिए लेके आते हैं, ढूंढ ढूंढ के आपके लिए ऐसे स्टॉक्स लेके आते हैं। कंपनी का नाम है Salzer Electronics लिमिटेड। क्या है? सेजलर नहीं, Salzer Electronics लिमिटेड। देखिए भाई, प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, माफ करना इन सारी चीजों के लिए। Salzer Electronics लिमिटेड, ढाई सौ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। तो आप कहोगे यार कंपनी के ऊपर उधारी दो सौ करोड़ का है, कौन सा हमें ये सालों साल रखना है स्टॉक। ये स्टॉक अगली स्विंग पे खत्म, अगली स्विंग पे प्रॉफिट बुक, प्रॉफिट जेब में। अब देखते हैं, इसको समझते हैं। करंट प्राइस एक सौ अट्ठावन हमारे रडार में आने का कारण भी समझेंगे क्यों ये स्टॉक आ रहा है। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट बात, अगर इस स्टॉक को मैं देखूं दो हज़ार दस से लेके दो हज़ार इक्कीस तक, आप जरा नोटिस कीजिए स्टॉक के रेवेन्यू को, आप जरा नोटिस कीजिए स्टॉक के प्रॉफिटेबिलिटी को, आपको चौंकाने वाले डाटा सामने देखने को मिलेंगे। आप कहोगे यार कंपनी तो बिल्कुल ग्रोइंग स्टेज में है। देखिए ग्रोइंग स्टेज में कहूँगा ग्रोथ कर रही है पिछले उस टाइम से। देखिए एक सौ इकहत्तर करोड़ से अगर आप रेवेन्यू को देखो, देखिए कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा, आप खुद देख सकते हो डेटा, नंबर्स को देखिए, एक एक नंबर को देखिए। अब आप ये ये रेवेन्यू के नंबर्स हैं, ग्रो हैं, हर साल आपको पिछले साल के कंपैरिजन में बढ़िया नंबर देखने को मिल रहा है। अब आपको कह रहे तो बहुत ही अच्छी बात है। प्रॉफिटेबिलिटी को देख सकते हो आप किस तरीके से धीरे धीरे करके प्रॉफिटेबिलिटी में भी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इवन दो हज़ार बीस में भी इसने छब्बीस करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है। माइक्रो कैप का स्टॉक है और छब्बीस करोड़ का नेट प्रॉफिट।
अच्छी बात है। दो हज़ार इक्कीस में थोड़ा सा सिचुएशन आपने देखी, लेकिन उसके बावजूद भी इक्कीस करोड़ का प्रॉफिट, तो भाई नंबर्स तो अच्छे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो ये स्टॉक इतने सस्ते में क्यों ट्रेड कर रहा है भाई? जब मिड कैप और स्मॉल कैप, माइक्रो कैप सब में करेक्शन आया था दो हज़ार अठारह का, वो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, वो टाइम आपने देखा होगा किस तरीके से मिड कैप और स्मॉल कैप का बबल बस्ट हुआ था, बिल्कुल धराशायी। इसीलिए मैं आपको कहता हूं मिड कैप और स्मॉल कैप में रिटर्न के साथ साथ रिस्क भी ज्यादा होता है। हाई रिटर्न है तो हाई रिस्क भी है, तो इसीलिए stop losses, trailing stop losses, profit booking, those are mandatory to manage the risk and to manage your profit, to manage your losses. Important losses are also part of trading, उनको भी मैनेज आपको करना है। कभी आप देखोगे कि आपका रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से जो चलती हुई ट्रेड है, चलती हुई इन्वेस्टमेंट है, उसमें चीज़ें आपकी हाथों से बाहर निकल रही है, तो आप सोचते हो कि भाई बड़े लॉस होने से पहले उनको कट करना इंपॉर्टेंट है, चाहे आप पोजीशन का साइज रिड्यूस करो या फिर आप निकल जाओ, क्योंकि that is the most important learning. Losses को कैसे अवॉइड किया जाए, अगर हो रहे हैं तो कैसे रिड्यूस किया जाए। अब देखिए सेल्जर, अब आप कहोगे यार ये इलेक्ट्रॉनिक्स का स्टॉक्स तो है, कंपनी करती क्या है, जरा देख सकते हो। अब आप कंपनी के प्रोडक्ट्स देखिए, यही जो स्विच गियर्स एंड ऑल जो हैवल्स करती आ रही है वही काम ये भी कंपनी करती है। मैं प्रोडक्ट्स की तरफ आपको लेके चलूंगा। आप देखिए miniature circuit breaker M C B, distribution boards, automatic source change over with current limiter, modular switches, movement sensor, remote switches, single phase motor starters, house wires. देखिए अब आप अब आपको यार ये तो फिर काम तो कर रहा है, स्टॉक तो छोटा है लेकिन प्रोडक्ट्स तो हैं ही अच्छे खासे। लेकिन अब मैं आपको इस स्टॉक को दिखाता हूँ। देखिए ट्रांसपोर्टर, ट्रांसफार्मर बिल्डिंग सेगमेंट में जो काम है, कॉपर सेगमेंट में, एनर्जी सेगमेंट में, जैसे energy saver panels, street light controllers, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर काम करता है। लेकिन इन सब चीज़ों के साथ स्टॉक का हमारे रडार में आने का कारण तो आपको पता ही है क्या हो सकता है भाई, प्राइस एक्शन के अलावा और क्या हो सकता है हमारे रडार में जब स्टॉक आए तो। ये देख रहे हो आप, जब स्टॉक ये देखिए दो हज़ार सोलह से लेके दो हज़ार सत्रह कंप्लीट बड़ी रेंज, बड़ी रेंज देखिए, ये बड़ी रेंज, वाइड रेंज में जिसको कहता हूं, तो मतलब this is called distribution. मतलब देखिए आप लोअर हाई, मतलब जैसे ये टूटेगा लेवल तो पेन आपके सामने, और लेवल टूटने के बाद आपको क्या मिला, काइंड ऑफ रिट्रेसमेंट। और लेवल टूटते हुए कैसे गए ये नीचे, ऐसे देखिए जरा, और उसके बाद आपने देखा फिर से एक काइंड ऑफ रिट्रेसमेंट यहाँ पे थी, फिर गया स्टॉक सीधे पचास साठ की रेंज में। बट Things are changing now. How? पिछली रिट्रेसमेंट की लेंथ को देखिए, हाइट को देखिए, मैं कहूंगा ये देखिए एरिया कितना है, वन फोर्टी की रेंज। अब स्टॉक पिछली रिट्रेसमेंट से नीचे गिरा, वापस इस रेंज के आसपास आता है। मैं इसको मैं कहूंगा ब्रेक नहीं कहूंगा, वापस आता है। अब देखिए ये एक इस मैं कहूंगा इस लेवल से एक करेक्शन आती है। एक्सपेक्टेड, आप भी एक्सपेक्ट करोगे कि पिछले हाइज के आसपास जाएगा तो करेक्शन जरूर आए, लेकिन वो करेक्शन रिजॉल्व होती है विद this big volume. आह, मजा आ गया कि नहीं आया? अब आप कहोगे भाई अब देखते हैं परसेंटेज वाइज कितनी थी रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट की परसेंटेज के लिए हमारा फिब रिट्रेसमेंट, मैं फिब इसीलिए कह रहा हूं कि आप कहोगे प्रोनाउंसिएशन में ऊपर नीचे हो गया, जैसे कई लोग फिबोनाची कहते हैं, कोई नैची कहता है, कोई नैसी कहता है, अलग अलग लोग अलग अलग, मैं कहूंगा यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन। अब आप ये लेवल देखिए कितना है, अड़तीस से पचास परसेंट के बीच का, मतलब बढ़िया। और साथ के साथ पिछली इंपल्स के, पिछली स्विंग के हाई को पार भी कर दिया। जो इंपल्स मूव था पिछला वाला, यानी कि ये स्विंग जो थी यहां से साठ रुपीज के लेवल से एक सौ चालीस तक, उसको भी पार कर दिया। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा, क्या हम लेट हो गए हैं, क्या हम लेट हो गए हैं? अब बात आती है कि आप किस किस चीज को प्ले कर रहे हो, उसके बाद पता चलता है ना आप लेट हुए हो या जल्दी हो, क्योंकि एक पर्टिकुलर पार्ट में आपकी बहुत सारी चीजें आप ट्रेड कर सकते हो, उसके बेसिस पे आपको चलना होता है। देखिए ये लेवल आप देख रहे हो, इस तरीके की सिचुएशन बहुत ही important, higher low higher high, और ये देखिए धीरे धीरे करके साथ के साथ ये वो लेवल्स थे जो क्लियर कट आपको रिजेक्शन दिखा रहे थे। लेकिन जरा वॉल्यूम देखिए, look at these volumes, what these volumes are showing, smart money. देख रहे हो आप क्या दिखा रहे हैं, स्मार्ट मनी। लेकिन अगर आप तसल्ली से देखो इस एरिया को, क्यों मैं आपको कह रहा हूं कि देखिए आप जो लोग थोड़ा सा जल्दी एग्रेसिव, थोड़ा मैं कहूंगा एग्रेसिव नहीं कहूंगा मैं, अंडरस्टैंडिंग एक्सपीरियंस कहूंगा मैं इसको कि है, तो वो लोग इसमें धीरे धीरे करके इस एरिया में एक सौ तीस एक सौ चालीस के एरिया में they will start accumulating by anticipating that this is just a correction, जो कि इससे ऊपर ही यहाँ पे ठप हो जाएगी, तो उनका स्टॉप लॉस थोड़ा डीप लगा के इस तरीके से, तो इस एरिया में उन्हें एक्यूमुलेट करेंगे। आप देख सकते हो इधर से वॉल्यूम के थ्रू। मतलब अब आप कहोगे क्या आप लेट हो गए? नहीं, आप लेट नहीं हुए हो, वो लोग इस मूव को यहां से प्ले कर रहे हैं, लेकिन आप इस मूव को जब प्ले कर रहे हो तो that is completely a different thing, that is completely a different thing. Means आपका प्ले करने का जो गेम है वो इस इंपॉर्टेंट एरिया के ब्रेकआउट के बाद का पुल बैक का है and resolution of that pull back. अब समझ गए होंगे आप इस बात को, समझ रहे हो? तो मतलब आप कुछ प्ले कर रहे हो, कोई और कुछ प्ले कर रहा है, आपकी सोच अलग हो सकती है, उसकी सोच अलग हो सकती है। उस वो ये स्विंग के स्टार्टिंग से एंटर कर रहा है बट उसका रिस्क बहुत कम है, लेकिन आप यहाँ पे एंटर कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस इस रेड कैंडल के नीचे, एंट्री एरिया इस रेड कैंडल की क्लोज से ऊपर।
तो आप कहोगे यार बहुत ही मजा आएगा फिर तो। तो इसी हिसाब से आपके एंट्रीज और रिस्क मैनेजमेंट भी प्लान होते हैं। अब बात करते हैं टारगेट्स की। टारगेट्स में अगर आप तसल्ली से देखो क्या मजेदार रिट्रेसमेंट थी कि नहीं थी, ये देखिए ये रिट्रेसमेंट, ये रिट्रेसमेंट। टारगेट्स की बात करते हैं तो भाई यहां से ऊपर जाएगा। पिछले लेवल को अगर देखूं मैं टर्म वाइज कितने पॉइंट का ये था, ऑलमोस्ट चौवन से लेके पिछली इंपल्स थी अट्ठानवे, हंड्रेड पॉइंट की मान के चलिए राउंड ऑफ करके। तो इस इंपल्स की लेंथ भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हंड्रेड परसेंट के आसपास तो एटलीस्ट हो। देखिए हंड्रेड पॉइंट्स परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो तो ये जा रही है हंड्रेड पॉइंट भी अगर मैं देखूं तो दो सौ बारह दो सौ बीस के आसपास तक। लेकिन साथ के साथ अगर आप यहाँ पे लेवल्स को देखोगे, पिछले हाइज को देखोगे, इस पूरी इंपल्स की परसेंटेज को देखोगे तो आप कहोगे ये जाएगा इस एरिया में जहाँ पे सारे हाइज लेवल अवेलेबल हैं दो सौ चालीस के अराउंड, दो सौ चालीस दो सौ पचास के आसपास। क्यों? तो रिजेक्शन, ये इंतजार कर रहे हैं यहाँ पे सेलर। हर कोई एक्सपेक्ट कर रहा होगा कि इस लेवल में जाएगा और सेल कर देंगे। बहुत सारे कुछ समझदार लोग होंगे जो इस लेवल से जाने से दो चार पॉइंट पहले ही सेल करना स्टार्ट कर देंगे कि भाई निकल दो, उसके बाद कितना भी ऊपर जाए क्योंकि उनका target अचीव हो गया। इस इंपल्स की करेक्शन के बाद वो इस स्विंग को प्ले कर रहे हैं, उन्होंने कहा भाई हम तो जेब में प्रॉफिट रख चुके हैं। तो समझ जरूर गए होंगे आप हमने यहाँ पे क्या दिखा। अब स्टॉप लॉस स्टार्ट जिन लोगों ने यहाँ किया था, अब वो लोग क्या करेंगे, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पे पहुंचा देंगे जब ये लेवल पार होगा। मतलब उनको डर नहीं है, they are already in profits. अगर ये चीजें उनके अगेंस्ट जाती है तो उनको पता है वो प्रॉफिट में ही क्लोज करेंगे। तो इस चीज को समझें। तो छोटा स्टॉक जरूर है, मैंने आपको इसके फंडामेंटल टेक्निकल सारी चीजें बताने की कोशिश करी इस Salzer Electronics की। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता सब्सक्राइब कर रहे हैं और प्राइस एक्शन को जरूर सीखिए भाई। रिटेल निवेशक प्राइस एक्शन पे फोकस जरूर रखें, किस तरीके से करेक्शन हो रही है, किस तरीके से रिजॉल्व हो रही है, किस तरीके से target सेट हो रहा है। Those are most important part. And thank you, thank you for watching the video.